हेलो एवरीवन, नमस्ते। तो आज मैं जो ये रीडिंग करने जा रही हूँ गाइस, वो फिफ्टींथ अप्रैल 1998 बर्न पीपल के लिए होगा। तो यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करूँगी about your future financial condition, आपका करियर कैसा रहेगा और आपके फ्यूचर स्पाउस के बारे में भी हर एक डिटेल बात यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करूँगी गाइस, ठीक है। और इन शॉर्ट में बताने जाऊँ तो आपके पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर में आपकी Niyati में क्या लिखा हुआ है, इसके ऊपर हम लोग आज एक इन डिटेल रीडिंग करेंगे। और ये जो रीडिंग है ये timeless है, general reading भी है और ये फॉर बोथ मेल्स और फीमेल्स हर किसी के लिए है। और मेरे जितने भी रीडिंग्स होते हैं ना गाइस, सारे ही timeless होते हैं और general reading भी होते हैं। तो आप लोग जब भी चाहो मेरे जिस भी रीडिंग को रेफ़र कर सकते हो अकॉर्डिंग टू your problems और आप लोगों को उसका सोल्यूशन मिल जाएगा गाइस। और मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहती है और आगे भी रहेगी। तो आप लोग भी थोड़ा सपोर्ट दिखाओ गाइस, जितना ज़्यादा हो सके आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले और मैं भी ढेर सारे न्यू न्यू टॉपिक्स के ऊपर रीडिंग कर पाऊँ एंड आप लोगों की लाइफ में एक छोटी सी प्यारी सी हेल्प ला पाऊँ गाइस। सो अभी हम रीडिंग शुरू करते हैं और देखते हैं कि आपके लिए क्या-क्या कार्ड्स आए हैं। तो गाइस यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए दो कार्ड सिलेक्ट करे हुए हैं। The high priestess का कार्ड है इन रिवर्स में एंड फोर ऑफ कप्स का कार्ड है गाइस इन रिवर्स में। तो यहाँ पे मैं पहले आपके पास्ट और करंट सिचुएशन के बारे में एक स्लाइड सा इंट्रो दे दूंगी ताकि आप लोगों को भी एक प्रॉपर गाइडेंस मिल जाए कि हाँ मेरे पास में ये सब हो चुका है, मेरी करंट सिचुएशन में ये सब चल रहा है और मेरे फ्यूचर में मेरी Niyati में ये लिखा हुआ है। तो इस सीक्वेंस को मैं यहाँ पे फॉलो कर रही हूँ गाइस, ठीक है। और पहले मैं आपके करियर और फाइनेंस के बारे में सारी डिटेल्स बताऊंगी and after that I will explain about your love life, ठीक है। तो गाइस पहले तो मुझे यहाँ पे आपके नेचर में थोड़ा इमोशनल साइड ज़्यादा ही फील हो रहा है। मीन्स आपके बर्थ चार्ट में वाटर कंटेंट जो है, मीन्स जो वाटर एलिमेंट जो है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। शायद आप लोग वाटर साइन के होने के चांसेस है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, ठीक है। तो मुझे उस तरह से फील हो रहा है कि आप लोग ना मीन्स बहुत ही ज़्यादा एक इमोशनल इंसान हो, जहाँ पे कि आप हमेशा फर्स्ट प्रायोरिटी को अपनी फैमिली को ही रखते हो, ठीक है। उस तरह का आपका नेचर ही है गाइस। आपको को वो बोलते हैं ना गाइस, एक खुद को भुला के पहले दूसरों के बारे में सोचना, वो साइड मुझे यहाँ पे फील हो रहा है। And why I don't know, पर मुझे यहाँ पे थोड़ा ब्लॉकेज दिखा, थोड़ा सा, मीन्स शायद आपके कोई काम है जो कि रुके हुए हैं एंड um, आप उसे फिनिश करना चाहते हो लेकिन हो नहीं पा रहा है। सडन दिखा गाइस, ये ये मुझे दिख रहा है, ठीक है।
तो गाइस मुझे वहाँ एक ऐसा फील हो रहा है जहाँ पे कि आप लोगों का नेचर ही उस साइड से है जहाँ पे कि आप चीज़ों को बोलते नहीं हो। इसीलिए ना मैं जब आपकी ये रीडिंग कर रही हूँ ना, मैं अटक रही हूँ, मतलब मैं बोलना चाह रही हूँ लेकिन नहीं हो पा रहा है गाइस। क्यों? बिकॉज सेम चीज़ आप अपने लाइफ में इम्प्लीमेंट कर रहे हो। आपका नेचर ऐसा नहीं है गाइस, लेकिन आप ऐसा बिहेव कर रहे हो। I know kind hearted होना अच्छा होता है, फर्स्ट प्रायोरिटी फैमिली को देना अच्छा होता है, लेकिन जब आप खुद की फीलिंग्स को रिप्रेस्ड कर दोगे ना, कभी भी आप क्या चाहते हो वो किसी के सामने आप जाहिर नहीं करोगे, उस टाइम पे ब्लॉकेज शुरू हो जाता है। ठीक है, आप खुद को ब्लॉक कर रहे हो। क्योंकि मुझे यहाँ पे स्ट्रांगली फील हो रहा है गाइस कि आप अपने मन में कोई चीज़ दबा के रख रहे हो। अगर आपको कोई चीज़ चाहिए भी ना तो आप कभी अपने पेरेंट्स को नहीं बोलते हो कि मुझे ये चीज़ दिलवा दो, या फिर आपको कोई चीज़ पेन दे रहा है तो आप वो पेन को किसी के सामने जाहिर नहीं कर पाते हो, इतने आसानी से तो नहीं कर पाते हो। शायद आपके कुछ लिमिटेड फ्रेंड्स हैं जिनके साथ आप थोड़ा खुल के बात कर पाते हो, लेकिन कभी-कभार आप उनसे बातें शेयर करते हो, हमेशा नहीं। लेकिन आप हमेशा खुद को भुला देते हो गाइस, वो चीज़ आप गलत करते हो। एंड आपके मन में अभी एक कंफ्यूजन चल रहा है दैट आपको क्या करना चाहिए, करियर में हो या लव लाइफ में हो। आपको दूसरों के एडवाइस को फॉलो करना चाहिए या फिर आपको खुद के मन की करना चाहिए। आपके मन में कई सारे ख्वाब है गाइस, मैं देख पा रही हूँ आप बहुत सारी चीज़ें करना चाहते हो अपने लाइफ में, कुछ बनना चाहते हो, लेकिन आपके मन में जो भी ख्याल है, जो भी आइडियाज़ है, उसे आप दबा रहे हो, किसी के सामने बोल नहीं रहे हो। आप, आप ना गाइस, मुझे ऐसा ही लग रहा है आप खुद को भुला चुके हो। आप क्या चाहते हो ये आपके लिए मैटर ही नहीं करता है। उससे बाहर निकलो गाइस, क्योंकि यहाँ पे एक बाउंड्री है एंड जब तक आप उस बाउंड्री को क्रॉस नहीं करते हो ना, तब तक आपकी लाइफ में कोई भी सही चीज़ आपको नहीं मिलेगी, चाहे आप कितना भी रो, कितना भी स्ट्रेस में रहो, कुछ भी। तो गाइस ये आपका पास्ट और करंट सिचुएशन है, लेकिन आपका फ्यूचर, फ्यूचर मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्राइट दिख रहा है गाइस, लेकिन उसके लिए पहले आपको खुद को बदलना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। आप खुद को आइसोलेटेड रख रहे हो, किसी के साथ बात नहीं कर रहे हो, आप क्या चाहते हो वो शेयर नहीं कर रहे हो। फाइनेंस भी अगर मैं देखूं तो यहाँ पे भी मुझे कुछ ठीक नहीं दिख रहा है, मीन्स आप इतने ज़्यादा फाइनेंशियल स्टेबल इंसान नहीं हो अभी, आपको इतना ज्ञान नहीं है फाइनेंस के बारे में, या फिर आप सिर्फ फ्लो में जा रहे हो गाइस। लेकिन आपके फ्यूचर में एक न्यू स्टार्ट है आपके करियर, फाइनेंस और आपके लव लाइफ में भी।
एंड आपको एक लेसन लर्न करना पड़ेगा guys and you know what कि वो लेसन क्या है? कि आपको अच्छा लगता है कि मीन्स आप एक ऐसे इंसान हो जो कि हर एक चीज़ परफेक्ट करना चाहते हो परफेक्ट आप एक परफेक्शनिस्ट हो, ठीक है? लेकिन गाइस लाइफ जो होती है ना, वो परफेक्ट नहीं हो पाती है। लाइफ की ब्यूटी ही वही होती है जहाँ पे कि थोड़ा बहुत कुछ इम्परफेक्ट चीज़ें हों, उसे आप परफेक्ट कर रहे हो। कुछ सही है, कुछ गलत है। कहीं थोड़ी सी सैडनेस है तो कहीं पे बहुत सारी खुशियाँ हैं। वो बोलते हैं ना, दुख के बाद जब सुख मिलता है, तभी हमें पता चलता है कि कौन इंसान हमारे हैं, हमारे साथ खड़े हैं एंड कौन इंसान हमारे अगेंस्ट में है। तो गाइस लाइफ के हर एक फेस को जियो। लाइफ ना जो होती है ना, वो फुल ऑफ़ ब्यूटी होती है, जहाँ पे कि सैडनेस भी है एंड हैप्पीनेस भी है। तो आप दोनों को ही गले लगाओ, ठीक है? अभी चलो कोई नहीं, थोड़ा बहुत दिक्कत चल रहा है, कोई काम आपका नहीं हो रहा है, कोई बात नहीं, सब सही हो जाएगा। आप ये सोचो कि नहीं, मुझे ये काम कंप्लीट करना है, बस करो। जो काम है वो करते जाओ गाइस, फल आपको मिल जाएगा फ्यूचर में। आप ये सोचो कि सपोज़ कोई एक काम आपका नहीं हो रहा है, आप मेहनत करते रहो करते रहो, जब वो काम हो जाएगा ना, you will feel that happiness. आपको ऐसा लगेगा कि चलो मैंने इतनी मेहनत की एंड एट लास्ट मेरा काम हो गया। एंड आफ्टर that जब कोई और एक चैलेंज आए ना, कोई और एक परेशानी आए, तो उसे और एक चैलेंज की तरह लो एंड उससे भी जियो गाइस। कभी कभार ऐसा होता है ना कि जब प्रॉब्लम्स आती है ना, उसे डट के सामना करने में एक मज़ा होता है, वो भी एक नशा है गाइस। वहाँ से आप जब उभरोगे ना, जब वो खुशी आपको मिलेगी ना, वो खुशी मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकती हूँ। तो आपको वो चीज़ एक्सपीरियंस करना है अपने लाइफ में, लाइफ की रियल ब्यूटी को समझना है, चैलेंजेस को एक्सेप्ट करना है एंड उसी चैलेंज को एक डेयर की तरह लेके उसी में से आपको उभरना है, एक हैप्पीनेस को ग्रैब करना है, जीतना है गाइस। तो अपने कॉम्पिटिटिव साइड को, अपनी सोच को आगे रखो, क्योंकि यहाँ पे मुझे स्ट्रांगली फील हो रहा है कि आपके अंदर वो क्वालिटी है, वो एबिलिटी है कि आप अपने करियर लाइफ में किसी भी प्रोजेक्ट को आसानी से क्रैक कर सकते हो गाइस। बस आपको थोड़ा अपना शाइनेस को हटाना है, आइसोलेशन फेज में जो आप हो उससे आप थोड़ा बाहर आ जाओ एंड जो भी प्रोजेक्ट आपको मिले ना उसकी बाल की खाल निकाल लो। मीन्स रिसर्च करो इतना ज़्यादा कि किसी की हिम्मत ना हो कि वो आपको ये बोल पाए कि तुम्हारे काम में कोई खामी है।
आप इतना कर लो गाइस, करियर आपका कमाल का है। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि प्रॉब्लम्स नहीं आएंगे आपके लाइफ में, आएंगे, लेकिन आप उसका डट के सामना करोगे एंड वहीं से आप अपना नाम, मुकाम और एक पोजीशन बनाओगे। लोग आपकी रेस्पेक्ट करेंगे in your work field and financially भी आप स्टेबल हो जाओगे। एक इंडिपेंडेंट लाइफ आप जीने वाले हो गाइस, ठीक है। आप खुश रहोगे फ्यूचर में। तो अभी जो प्रॉब्लम्स है उसे चैलेंज की तरह लो एंड बस डट के सामना करो, ठीक है। एंड, uh, ये था आपका करियर और फाइनेंस। तो अभी हम आते हैं लव लाइफ के ऊपर। तो गाइस जो आपके फ्यूचर स्पाउस होने वाले हैं वो एंड आपका जो नेचर है मुझे लगभग सिमिलर दिख रहा है, लगभग, ठीक है। चांसेस आर there that आप दोनों ही शायद ट्विन फ्लेम जर्नी में हो, पता नहीं क्यों मुझे सडन वो दिखा, लगभग सेम होगा आप दोनों, ठीक है। मीन्स आपका जो नेचर है, सेक्रीफाइसिंग नेचर, सेम नेचर आपके स्पाउस का रहेगा। जब आप दोनों रिलेशनशिप में आ जाओगे एट that time आप दोनों एक दूसरे के लिए कुछ भी सेक्रीफाइस करने के लिए रेडी रहोगे। तो यहाँ पे इमोशंस रहेगा, प्यार रहेगा, एक दूसरे का साथ रहेगा। अगर साइंस की बात करूँ तो आप या फिर आपके होने वाले स्पाउस जो हैं वो मुझे स्पेसिफिकली वाटर साइन के दिख रहे हैं, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस एंड शायद कुछ लोगों के लिए एरीज और जेमिनाई भी हो सकते हो आप या फिर आपके पर्सन, ठीक है गाइस। मैंने यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा कार्ड्स भी निकाले हुए हैं तो वो देख लेते हैं। एक चीज़ है कि हार्ट ब्रेक, तो हाँ आपका दिल दुखा है किसी एक चीज़ को लेके, चाहे वो आपके करियर से रिलेटेड हो, फाइनेंस हो या फिर आपके लव लाइफ से हो। लेकिन गाइस ये एक फेज है जिसे आपको क्रॉस करना है। एंड फीनिक्स, आपके लाइफ में एक रीबर्थ आने वाला है गाइस। आपकी लाइफ एक 360 डिग्री चेंज होने वाला है, जहां पे कि आप बहुत कॉन्फिडेंट वे में अपने लाइफ को टेक ओवर करोगे, ठीक है। एंड वेरी सून मीट, यहाँ पे गाइस आप जो मैनिफेस्ट करोगे ना वो आपको 100% मिलेगा, बस दिल से मैनिफेस्ट करना। अगर आप कोई ड्रीम जॉब चाहते हो वो आपको मिलेगा। अगर आप चाहते हो कि एक प्यार, एक लव आपकी लाइफ में आ जाए तो दिल से मैनिफेस्ट करो, वो इंसान आपके सामने आ जाएंगे, ठीक है। अभी हम बात करते हैं आपके स्पाउस जो होंगे उनके कुछ स्पेसिफिकेशंस। तो गाइस एज वाइज वो आपसे मैच्योर हो सकते हैं या फिर लुक वाइज थोड़ा बहुत मैच्योरिटी होगा, लेकिन हाँ उनके अंदर समझ जिसे बोलते हैं ना वो कूट कूट के भरा हुआ होगा। उनकी जो आंखें होंगी ना वो थोड़ी अलग कलर की होंगी, थोड़ी लाइट साइड से होंगी, ब्लू ब्राउन जो हनी कलर होता है वो हो सकता है, लेकिन लाइट कलर, लाइट कलर, ठीक है। क्योंकि मुझे उनकी आंखें जो है ना वो वाटरी आइज दिख रही है, बहुत ही ज़्यादा लाइट एंड, uh, एक, uh, कैसे एक्सप्लेन करूँ उनके आंखों को, मीन्स ऐसा लगेगा जब आप उनको पहली बार देखोगे जैसे कि पानी छलक रहा है उनके आंखों में, एक इमोशंस आप देख पाओगे, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा इंडिपेंडेंट साइड से हैं वो, लेकिन हाँ उनके अंदर थोड़ा dominating and controlling nature because of their professions. उनका कुछ जॉब ही ऐसा होगा जहाँ पे कि उनको थोड़ा अपना मैस्कुलिन साइड को रिप्रेजेंट करना पड़ता होगा, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो। थोड़े स्ट्रिक्ट एंड डिसिप्लिन साइड से हैं, एक टाइम टेबल फॉलो करते हैं वो उनको थोड़ा एक यूनिफॉर्म कैरी करना पड़ता है बिकॉज ऑफ देयर वर्क. उनका कोई एक जॉब है जहाँ पे कि उनको एक प्रॉपर यूनिफॉर्म ही कैरी करना पड़ता होगा, proper ironed, proper cleaned, like that, ठीक है। एंड दूसरे थोड़ा उनसे डरते हैं एंड दिखने में गाइस बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल होने वाले हैं आपके स्पाउस, ठीक है। सी सेल्फ रिफ्लेक्शन, मैंने बोला था ना आपको कि आप दोनों ट्विन फ्लेम जर्नी में हो, जैसे आप हो वैसे आपके लव पार्टनर भी हैं। मीन्स आपका नेचर एंड उनका नेचर लगभग सिमिलर है एंड, uh, आप दोनों ही बहुत ज़्यादा एक बोलते हैं ना सेक्रीफाइसिंग नेचर आपके अंदर भी रहेगा एंड आपके स्पाउस के अंदर भी रहेगा एंड आप दोनों के बीच में वो, अ, अट्रैक्शन, फिजिकल अट्रैक्शन हमेशा बहुत ज़्यादा स्ट्रांग रहेगा गाइस। देन रिसर्च, एक चीज़ है जो कि आपके स्पाउस आपको हमेशा एडवाइस करेंगे जब आपकी शादी हो जाएगी, दैट आप थोड़ा मीन्स वो आपको बोलेंगे कि लिसन, तुम्हें थोड़ा रिसर्च ज़्यादा करना चाहिए अपने काम को लेके, तुम बहुत जल्दी कंक्लूजन पे पहुंच जा रहे हो, अ, ये थोड़ा करो वो ना करो। मीन्स आपके स्पाउस हमेशा आपके साथ खड़े रहेंगे, मीन्स आपको गाइड करेंगे, ठीक है। देन लव मैसेजेस देखते हैं कि आपके स्पाउस आपको क्या बताना चाहते हैं। फील गिल्टी। सो गाइस एक चीज़ है that maybe you don't know who is your spouse, ठीक है, आपको पता नहीं है कि ये इंसान कौन है, आपके स्पाउस कौन होने वाले हैं, लेकिन एक इंसान है जो कि मन ही मन में आपको प्यार करता है, पसंद करता है and they, they really wanna come in front of you, okay. वो आपके सामने आना चाहते हैं, वो छुप के पीछे नहीं रहना चाहते हैं, वो अपना प्यार जाहिर भी करना चाहते हैं। They really wanna propose you guys, लेकिन डर है, ठीक है, वो सोच रहे हैं कि अगर मैंने प्रपोज किया और वो इंसान ने मुझे मना कर दिया ना तो मेरा दिल टूट जाएगा, तो दिल टूटने का डर है। लेकिन गाइस उनके मन में थोड़ा गिल्ट ये भी हो रहा है कि नहीं, मुझे प्यार को छुपाना भी नहीं चाहिए, अगर मैंने छुपाया और आपने किसी और को चूज़ कर लिया तो, तो भी उनका लाइफ ख़त्म हो जाएगा, समथिंग लाइक दैट वो सोच रहे हैं। और वो आपको ये बताना चाहते हैं that I carry you in my heart in a special place reserve for you only my love. तो आपके स्पाउस जो है वो आपको ये बोलना चाहते हैं दैट आप उनके दिल में बसते हो, ठीक है, जो कि अभी रिजर्व्ड है, किसी और के लिए कोई जगह है ही नहीं। And they really love you, I will hug you when I will meet you. वो आपको ये बताना चाहते हैं दैट उनका जो इमोशनल साइड है ना वो आपके साथ जुड़ चुका है एंड जो आप वो आपके पास आएँगे उस टाइम पे वो आपको कस के गले लगाना चाहते हैं, just to show their love towards you, ठीक है। वो आपको ये जाहिर करना चाहते हैं कि वो आपसे कितना ज़्यादा प्यार करते हैं। I dream about you every night, वो हर रात आपके बारे में ही सोचते हैं, आपके साथ घर बसाने के बारे में सोचते हैं। You will be my spouse, see वो आपको स्पाउस की तरह से ही देखते हैं। I will always love you and keep you happy. शादी के बाद भी वो आपकी खुशी हमेशा फर्स्ट प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग देखेंगे और वो आपको हमेशा खुश रखना चाहते हैं गाइस। Then sexual tarot card से भी मैंने कुछ कार्ड्स पुल्ड अप करे हैं। तो एक चीज़ है दैट शादी से पहले आप दोनों डेट बहुत ज़्यादा करोगे गाइस। ऐसा नहीं है कि पहली बार मिलोगे एंड एक महीने में आप दोनों की शादी हो जाएगी। नो, आप दोनों मिलोगे, कई बार मिलोगे, कई सारे डेट्स पे जाओगे, एक दूसरे को जानने की कोशिश करोगे, समझने की कोशिश करोगे एंड उसके बाद एक प्रॉपर वे में आपके स्पाउस आपको प्रपोज करेंगे एंड उसी दिन आप दोनों किस करोगे एक दूसरे को and at that moment you both will decide कि हाँ हमें शादी करनी चाहिए। तो गाइस एक चीज़ है कि हाँ, एक चीज़ मुझे दिखा दैट आफ्टर योर मैरिज आपका जो फर्स्ट हनीमून होगा वो आप कोई एक हिली एरिया, एक ऐसे एरिया में आप दोनों स्पेंड करोगे जहाँ पे कि ठंड बहुत ज़्यादा होगी और ग्रीनरी भी मुझे बहुत ज़्यादा दिख रही है, पहाड़ पर्वत हैं, इस तरह की चीज़ें हैं एंड आप दोनों इंजॉय कर रहे हो। यहाँ पे कोई शाइनेस नहीं है, लेकिन एक दूसरे को फील करने का मज़ा ही आप दोनों ले रहे हो, ठीक है। एंड यहाँ पे सिर्फ वही है गाइस जहाँ पे कि आप दोनों एक दूसरे के साथ ही टाइम स्पेंड कर रहे हो। यहाँ पे कोई थर्ड पार्टी का कोई इन्वॉल्वमेंट मुझे नहीं दिख रहा है, ना ही शादी से पहले ना ही शादी के बाद। एंड प्यार तो भर भर के है गाइस, और आप दोनों के बीच में ये जो फिजिकल अट्रैक्शन है ये शादी से पहले एज वेल एज शादी के बाद हमेशा बरकरार ही रहेगा, ठीक है गाइस। तो अभी हम देखते हैं कि कुछ करियर कार्ड्स, ठीक है। तो ये करियर कार्ड्स आपके हो सकते हैं या फिर आपके होने वाले स्पाउस के हो सकते हैं। मीडिया बिजनेस रिपोर्टर, डिटेक्टिव भी मुझे सडन दिखा, ठीक है। Tarot card reader, palmist, veg chef. Chances are there कि आपके जो स्पाउस होंगे वो वेजिटेरियन हो सकते हैं। मैकेनिकल इंजीनियर या फिर आप वेजिटेरियन हो सकते हो guys. IT engineer, engineering field बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली यहाँ पर रिफ्लेक्ट कर रहा है कार्ड्स पे। Finance manager and yoga teacher. एक चीज़ मुझे अभी दिखा दैट आपके जो स्पाउस होंगे वो थोड़े मीन्स uh, बहुत ज़्यादा Obsessed नहीं होंगे, जिम फ्रीक नहीं होंगे, पर हाँ उनको थोड़ा बहुत वर्कआउट करना अच्छा लगता होगा। मतलब सुबह उठ के थोड़ा जल्दी तो थोड़ा बहुत दौड़ लगा लिया, लाइक that, ठीक है, जॉगिंग कर लिया, उस तरह से उनका थोड़ा मुझे नेचर दिख रहा है आपके स्पाउस का, ठीक है। फिर देखते हैं नेम इनिशियल्स। तो आपके स्पाउस का जो नाम होगा गाइस वो सी से शुरू होने के चांसेस हैं, एन, वी, J, G, A, I या फिर पी से आपके स्पाउस का जो नाम होगा वो शुरू होता होगा। एंड अभी आ, आ जाते हैं हम लोग बर्थ डेट्स के ऊपर। तो आपके जो स्पाउस होंगे उनका जो बर्थ डेट है वो ये सब डेट्स पे होने के चांसेस है, या फिर इन डेट्स पे आप अपने स्पाउस से मिलोगे गाइस। 13, 27, 28, 18, 19, 23, 6 या फिर 12। ओके गाइस, तो ये था रीडिंग आप लोगों के लिए। तो अगर आप लोगों को मेरे जो रीडिंग्स होते हैं वो रेजोनेट करते हैं या फिर आप लोगों को सुनना ही अच्छा लगता है गाइस, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो एंड शेयर भी कर सकते हो अपने फैमिली, फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ। और मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहेगी guys. So take care and be safe. Love you all. Thank you. Bye.